हेलो नमस्कार मित्रों, आप सभी का यूट्यूब के सुपर इंडिया चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे सपने में मांस देखने का क्या अर्थ होता है, क्या मतलब होता है। विभिन्न अवस्थाओं में स्वप्न में मांस देखने का सपना आता है। कभी कच्चा मांस देखा जाता है या कभी पका मांस देखा जाता है, या मांस खाते देखना, या विभिन्न अवस्थाओं में किसी भी प्रकार से मांस का दिखाई देना। तो आने वाले दिनों में क्या स्वप्न फल प्राप्त होता है, क्या अर्थ होता है, इसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी मित्रों से रिक्वेस्ट है कि यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके और आप हमारे वीडियो को देख सकें, उसका लाभ उठा सकें। तो चलिए मित्रों, बात करते हैं स्वप्न फल के बारे में। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार यदि आप सपने में कच्चा मांस देख रहे हैं, किसी भी पशु का स्वप्न में या पक्षियों का मांस देखना सपने में अच्छा और शुभ माना जाता है। इसका अर्थ होता है कि आपको कहीं से निमंत्रण की प्राप्ति होगी या किसी अन्य प्रकार के लाभ की संभावना बनती है। तो ये स्वप्न में किसी भी जीव जंतु का मांस देखना अच्छा और शुभ माना जाता है। किसी का रक्त बहते देखना ये भी शुभ माना जाता है। इससे धन की प्राप्ति या किसी अन्य प्रकार के लाभ होने का या स्वास्थ्य लाभ होने का संकेत मिलता है। और यदि आप किसी मनुष्य का रक्त या मनुष्य का मांस देखा जाता है तो ये अच्छा नहीं होता है। ये अस्वस्थ होने या बीमार पड़ने या किसी समस्या के आने का संकेत होता है। और यदि स्वप्न में मांस को खाते देखना कि आप किसी पशु पक्षियों का मांस खाते देख रहे हैं तो इसका अर्थ होता है कि आपका आने वाले दिनों में किसी न किसी बीमारी से आप ग्रसित होंगे। तो मांस का खाते देखना अच्छा नहीं होता है, शुभ नहीं माना जाता है। और किसी मनुष्य का मांस खाते देखना तो ये भी अशुभ होता है। ये कहीं न कहीं आपको किसी लंबी बीमारी से गुजरने का संकेत प्राप्त होता है। तो सपने में सिर्फ पशु पक्षियों का मांस देखना ही शुभ माना जाता है और पशु पक्षियों का मांस खाते हुए देखना भी अस्वस्थ होने का संकेत होता है कि आने वाले दिनों में आपके स्वास्थ्य में कमी होगी। तो ये भी एक अच्छा और शुभ सपना नहीं माना जाता है। तो ज्योतिष शास्त्र में सपने में सिर्फ मांस को देखना और उससे रक्त आदि बहते देखना ही अच्छा और शुभ माना जाता है। आपको कोई ना कोई लाभ कराता है, परंतु मांस का खाते देखना या किसी और को खाते देखना कि दूसरा खा रहा है मांस तो भी अच्छा सपना नहीं होता, किसी न किसी समस्या से आपको गुजरना पड़ता है। तो मैंने जो आपको जानकारी दी कैसी लगी, आप हमारे चैनल को कृपया सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद मित्रों।